आयुर्वेद की जानकारी को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी औषधि के बारे में जिसको आपने कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा। जब भी आप जंगलों में या अपने खेतों पर गए होंगे तो यह औषधि आपने लगी हुई ज़रूर देखी होगी। आपके मन में ख्याल आया होगा कि ये किस बेल है और इसको क्या उपयोग में लाया जाता है। तो मैं आज इस औषधि के फ़ायदे बताऊंगा। तो वीडियो को लाइक करें और लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। दोस्तों, ये जो औषधि है ना, इसकी अगर आप पत्ते देखेंगे ना तो तीन तीन के जोड़े में पलाश के समान ही इसके पत्ते लगते हैं और पलाश के समान ही इसके फूल आते हैं। तो यह पलाश लता के नाम से जानी जाती है। जो पीले कलर का पलाश होता है ना, ठीक वैसे ही इसमें पीले कलर के फूल आते हैं और पलाश की तरह ही इसमें फलियां होती हैं। तो यह है पलाश लता, पलाश बेल, और आज हम इसी के फ़ायदे में आपको बताएंगे। इसको हिंदी में कुल्टा कहा जाता है, यानी कि बनकुल्थी। इसको हिंदी में कुल्टा यानी कि बनकुल्थी कहते हैं और मराठी में धाकटा यानी कि रान घेवड़ा के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। दोस्तों, आपके यहाँ इसको किस नाम से जाना जाता है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यह औषधि आपके बढ़े हुए UricAcid को ख़त्म कर देती है। जिनको शरीर में UricAcid ज़्यादा परेशान करता है, जिस कारण से आपकी बॉडी में पेन होता है, दर्द होता है, हाथ और पैरों की नीली नसें सूज जाती हैं, बड़ा ही पेन होता है, तो UricAcid को ख़त्म करने के लिए आप इसे बनकुल्थी यानी कि कुल्टा के पौधे को उखाड़ लाइए। ये जो बेल है ना, पत्ते, फूल, फल सभी ले आइए और लेने के बाद अगर आप पाँच ग्राम इस औषधि को सौ ग्राम पानी में डाल करके काढ़ा बनाते हैं और शेष अगर दस ग्राम बचता है और उसको रोज़ाना सेवन करते हैं तो यह शरीर के बढ़े हुए UricAcid को कंट्रोल कर देती है, ख़त्म कर देती है। साथ ही साथ यह आपके घुटने और जोड़ों के दर्द में भी रामबाण की तरह काम करता है। जिनको घुटनों में अक्सर पेन होता रहता है, घुटनों के कारण से वे चलने फिरने से परेशान होते हैं, तो इस औषधि के पके हुए फलियां ले लीजिए। छोटी छोटी फलियां नज़र आती हैं इस औषधि की, मैंने आपको दिखा दिया। तो छोटी छोटी फलियों को आप जब ये पक जाएं तो इन फलियों को तोड़ लीजिए इस प्रकार से। और तोड़ने के बाद अगर आप कच्ची फली लेते हैं ना, तो कच्ची फलियों की आप सब्जी भी बना करके खा सकते हैं, जो आपके बातनाशक होती हैं। ये जो कच्ची फली है ना, इन कच्ची फलियों की सब्जी बना करके खाइए और साथ ही साथ पकने पर इसके बीजों को पीस करके साथ में मेथी दाना मिला करके और इसका चूरन बना लीजिए। गुनगुने जल के साथ चूरन का अगर आप प्रयोग करते हैं, एक चम्मच चूरन सुबह, एक चम्मच शाम अगर गुनगुने जल के साथ सेवन करते हैं तो यह घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म कर देता है। साथ ही साथ यह आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है और हृदय आघात से आपकी रक्षा करता है। बैड कोलेस्ट्रॉल यानी कि बुरा आपका जो कोलेस्ट्रॉल है, बुरा फैट जमा हो गया जिससे सिरा में अवरोध पैदा करता है और आपका हृदय अटैक, हार्ट अटैक की समस्या उत्पन्न करता है। तो आप इस औषधि को रोज़ाना के हिसाब से अगर इसका रस सेवन करते हैं अदरक के स्वरस के साथ, तो बैड कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है, दिल को मजबूती प्रदान करता है, हार्ट अटैक से आपकी रक्षा करता है। इतना ही नहीं दोस्तों, ये आपके पथरी रोग के लिए भी रामबाण साबित होता है। पथरी रोग की अगर समस्या हो रही है तो इस औषधि को ले आइए और इसको पीस करके रोज़ाना के हिसाब से एक चम्मच रस पीजिए। अगर आप इस औषधि का एक चम्मच रस सेवन करते हैं तो ये आपके पथरी रोग को भी जड़ से ख़त्म कर देता है। मात्र यह प्रयोग आप एक महीने तक कर लीजिए, पथरी रोग जड़ से ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई है, कैल्शियम की कमी के कारण शरीर में जो हड्डियां होती हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे थोड़ा सा भी फ्रैक्चर होता है तो हड्डी वगैरह टूट जाती है, या फिर वैसे ही कैल्शियम की कमी से घुटनों और जोड़ों में दर्द होता है या हड्डियों में कट-कट की आवाज़ करती है। तो इसका आप सेवन करिए। आप रोज़ाना हल्दी और इस औषधि का सेवन करते हैं तो कैल्शियम की कमी ज़िंदगी भर नहीं होगी। अस्सी साल में भी आप चंगा फिरते रहोगे, चुस्ती फुर्ती ताकत से भरे रहोगे। इतना ज़बरदस्त है यह औषधि। इसका नाम है कुल्टा, वनकुल्थी या जंगली पलाश की बेल। तो अगर जानकारी अच्छी लगी है ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। मिलेगा अगले वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ। धन्यवाद।